बिस्मिल्लाहिरामाने रहें कम खाने के पाइदे कि दाज किताब तिर ने में अभू नईम ने दिखा है कि नभी सललाहु अलहिवसल्म ने फर्माया कि पेट से बड़ा बरतन अल्हा ने कोई पैदा नहीं किया इंसान को चाहिए कि जब खाए तो उसके तीन हिस्से करें इस तरह की एक हिस्सा खाने और एक हिस्सा पानी के लिए और एक हिस्सा सास के आने जाने के लिए छोड़ दे इस हदीश से पता चला कि अगर किसी की खुराक तीन पाव के बराबर है तो उसको एक पाव खाना चाहिए ताकि सेहत बनी रहे और हकीकत यही है कि कम खाने के बहुत से फायदे हैं जिन में कुछ यह हैं आम तोर से सेहत ठीक रहती है हाफिजा और अकल तेज रहती है जरूरत से ज्यादा नीन नहीं आती सास आसानी से आती है नमाज में काहिली और दीन नहीं आती